फेलो दोस्तों आज मैं उन घरों का हार्ष्टूर करने वाला हूं जिन घरों को लोगों ने छोड़ दिया ठीक है और नए घर में सिफ्ट हो गया तो आज मैं वही पुराने बाले घर को हार्ष्टूर करने वाला हूं तो चलो इस टार्ट करते हैं पहले लोग पहए रोम में ठीक है है तो इदर आप लोग देख सकते हूँ यह उपर क्या है इसको क्या बोलते है तीन लगा के और ठीन लगा हुआ तो अपसका यहां फोकर से बीघ जो और रोज secular हा देख सकती इधर भाई सार इधर चाहती नहीं है क्या है यार और आप लोग देख सकते हो तो इधर से भी आप लोग देख लो और इधर से भी और इधर क्या यार इधर खिरकी भी नहीं है और पता यहां पर एक बात आप लोग देख सकते हो यहां पर दो दो इंटो का इसको क्या बोलते मतलब तो आप लोग देख सकते हो हो यहां पिस दो ही रूम और एक वह रूम तो पता नहीं क्या और यह बरंडा था तो आप लोग देख सकते हो नीचे यार पूरा में जंगल टाप का हो चुका है तो अभी चलते हैं दूसरे घर में और यह घर इतना ही बारा है तो अभी चलते हैं दूसरे रूम में मतलब दूसरे घर में ठीक है तो आप लोग इसमें लोग कोई रहता नहीं घिक है तो इसलिए बालू रखा गया है और इधर कुछ खाले टाप का है तो आप लोग इधर देख सकते हो यह तो अंदर चले बाइस आप गार फट रहा है पर कुछ भी हो सकता है अंदर कुटा उत्ता सांप आप कुछ भी हो सकता है तो अभी अंदर चलते हैं ठीक है अंदर देखते हैं कि कैसा स्थिन रहता है तू समझा नए तू समझा नहीं तो भाइसा अभे ओ भाइसा तो अभी इंटर करते हैं आप लोग इधर देख सकते हो कुछ जाना रखाव है ठीक है और इधर आप लोग देख सकते हो खाना पाकाने के लिए यह क्या बोलते इसको गोड़ा मतलब वह गायका गोबर का हां ठीक आप लोग देख सकते हो यह किसी को दिखता नए ठीक है तो यह है और इसमें मतलब कुछ नहीं आप लोग देख सकते हूँ वह भाइसार में पर तो इधर में आप लोग को उपर से दिखा देता हूं जाने वाला जगन यह ठीक यहां पे कुछ बनहा हुआ है ठीक है तो यहां पे भूसा रखा गया है भूसा कुट्टी कटागा ठीक है मतलब क्या बलते हैं उसको भैस को खिलाने के लिए ठीक है तो अभी इसको बंद कर देते हैं पता नहीं किसका होगा किसका नहीं घर पता नहीं किसका है तो अभी चलते हैं दूसरे घरों में और देखते हैं की अगला घर कैसा दिखता है चलो तो अभी हम लोग आ चुके हैं नए घर पर आप लोग देख सकते हो पीछे तो आप लोग यहां से स्टार्टिंग से देख सकते हो कितना बड़ा घर है ठीक है और पता नहीं यह इसमें मतलब क्या रखने के लिए बनाया गया ठीक है तो अभी मैं आप लोग को इसका हाउस्टूर करने बाला हूं तो चलते ह अभी वाईस है तो अभी चलते हैं देखो पहले रूम में चलते हैं एधर तो इधर आने आते ही इधर आप लोग देख सकते हैं यह क्या है यह भी खाली है मतलब यह पर आप लोग देख सकते हो कुछ पण्य टाइप का कुछ रखा गा ठीक और बहुत ज़रा अंध्यर है और इधर एक खिरकी भी है ठीक है और उधर आप लोग देख सकते हो समान रखने के लिए छजी बनाया गया है और मुझे तो यह नहीं समझे में आ रहा है कि यह मतलब है क्या यार तो इधर बहुत अंध्यरा है तो भी चलते हैं दूसरे रूम में उधर ठीक है तो आप लोग आप लोग देख सकते हो अब बहुत है जलते हैं यह मतलब देख सकते हो यह नहीं पने लगा रहा है कि न्या मतलब अभी च्छट जो है न्या बनाई टीक तो अभी यह इतना ईबार है तो अभी चलत ये कितना चोटा है और मतलब इसली एक ही रूममें ठीक है तो आप लोग अनदर पिघंड की खने के लिक्षा कर टकी सकते हो यह इसमें है भाई साहब इसमें तला मारा हुआ है ठीक है तो आप लोग में अंदर से दिखाता हूँ कि यह घर अंदर से कैसा दिखता है ठीक है तो अंदर से आप लोग देख सकते हैं भाई साहब कितना डर लग रहा है यार नहीं नहीं खुला है तो डर ने की कोई बात नह यहां पर कुछ है कि शब्र चुद्ध में अगले घर में दुसरा घर है तो आप लोग पहले आप लोग इधर सही पता है इसे मतलब अच्छा लग रहा है तो आप लोग में दिखाता हूं ऐदर खुलते हैं आप लोग देखैक Fsunajス that you ever see that galaxy थोड़ा दिखा कर में सतनां वाइस्त पूरा टूटा हुआ आप लोग देख सकते हो यह तो अभी इसके अंदर चलते हैं itへ कवे करते हैं कि फाहिशा लोग देख सकते ओंग यह कुछ भूर रखा ख़ा एक और इदर बैस और dh पट्टोप कर खा शोड़ ça अब करका अब अब एधर नहीं करता यहीं पर एंद डाय पिराहिए-दो इसा फीडेश बोड़ Dash अगर आप लोग को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना ठीक है तो मिलते हैं अगले वीडियों तो तक लिए बाई